21 फरवरी के दिन इतिहास में दर्ज कुछ महत्वपूर्ण घटनाएँ जो हमारे लिए किसी फैक्ट Knowledge से कम नहीं है। आज ही के दिन उन्नीस सौ इक्यानवे में भारतीय अभिनेत्री और गायिका nutan का निधन हुआ था। nutan को कौन नहीं जानता। nutan हिंदी सिनेमा की प्रसिद्ध अभिनेत्री थी। nutan के सौंदर्य को मिस इंडिया पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वह इस पुरस्कार को पाने वाली पहली महिला थी। nutan ने 50 से अधिक फिल्मों में काम किया और उन्हें बहुत से पुरस्कारों के अलावा छः बार फिल्म फेयर पुरस्कार मिला। काजोल nutan की भतीजी हैं। nutan ने लेफ्टिनेंट कमांडर रजनीश बहल से विवाह किया था। nutan के पुत्र मोहनीश बहल भी हिंदी फिल्मों में अभिनय करते हैं। nutan की बहन तनुजा और भतीजी काजोल भी हिंदी सिनेमा की प्रसिद्ध अभिनेत्रियों में शामिल हैं। nutan के अभिनय को हिंदी फिल्म उद्योग के सभी बड़े नामों ने सराहा है और वह आज भी बहुत सी अदाकारों के आदर्श बनी हुई हैं। nutan का देहांत उन्नीस सौ इक्यानवे में कैंसर के कारण हुआ था। nutan को उन्नीस सौ छप्पन में सीमा, उन्नीस सौ साठ में सुजाता, उन्नीस सौ चौंसठ में बंदनी, उन्नीस सौ अड़सठ में मिलन और 1979 में मैं तुलसी तेरे आंगन की के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला था। उन्नीस सौ छियासी में मेरी जंग के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री का पुरस्कार मिला था। आज ही के दिन उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारतीय सिनेमा के प्रसिद्ध चरित्र अभिनेता om prakash का भी निधन हुआ था। om prakash का जन्म लाहौर में हुआ था। उनके जन्म का नाम om prakash छिब्बर था, लेकिन वो बाद में केवल om prakash के नाम से ही प्रसिद्ध हुए। उन्नीस सौ सैंतीस में सिर्फ पच्चीस रुपये के मासिक वेतन पर ऑल इंडिया रेडियो में वे शामिल हुए थे। om prakash ने लगभग तीन सौ सात फिल्मों में अभिनय किया है। om prakash का अमिताभ बच्चन के साथ खास तालमेल था और दोनों ने जंजीर से लेकर शराबी तक कई सफल फिल्मों में काम किया। om prakash ने संयोग, जहां आरा, गेटवे ऑफ इंडिया जैसी कई फिल्मों का निर्माण भी किया था। 21 फरवरी को प्रत्येक वर्ष विश्व में अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे के रूप में मनाया जाता है। 17 नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को यूनेस्को ने इसकी स्वीकृति दी थी। इस दिवस को मनाने का मुख्य उद्देश्य विश्व में भाषाई व सांस्कृतिक विविधता व बहुभाषिता को बढ़ावा देने और विभिन्न मातृभाषाओं के प्रति जागरूकता लाना है। यूनेस्को द्वारा अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस की घोषणा से बांग्लादेश के भाषा आंदोलन दिवस को अंतर्राष्ट्रीय स्वीकृति मिली थी, जो बांग्लादेश में सन उन्नीस सौ बावन से मनाया जाता रहा है। 2001 में इस सदी के पहले महाकुंभ का आयोजन किया गया था और 21 फरवरी को महाशिवरात्रि के दिन ही इस महाकुंभ का समापन हुआ था। हमारे देश में धर्म और आस्थाओं का एक खास स्थान है। हर बारह वर्ष बाद आने वाला महाकुंभ विश्व के सबसे बड़े मानव समागम के रूप में इतिहास की किताबों में दर्ज है। भारत के महान कवि व लेखक सूर्यकांत त्रिपाठी nirala का जन्म अठारह सौ छियानवे में आज ही के दिन हुआ था। उनका जन्म बंगाल की महिषादल रियासत जिला मेदिनीपुर में हुआ था।
उनके पिता पंडित राम सहाय तिवारी उन्नाव के रहने वाले थे और महिषादल में सिपाही की नौकरी करते थे। वे मूल रूप से उत्तर प्रदेश के उन्नाव ज़िले के गढ़ाकोला नामक गाँव के निवासी थे। सूर्यकांत त्रिपाठी nirala हिंदी कविता के छायावादी युग के चार प्रमुख स्तंभों में से एक माने जाते थे। वे जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत और महादेवी वर्मा के साथ हिंदी साहित्य में छायावाद के प्रमुख स्तंभ माने जाते हैं। उन्होंने कई कहानियाँ, उपन्यास और निबंध भी लिखे हैं, किंतु उनकी ख्याति विशेषतम रूप से कविता के कारण ही है। 2004 में देश की टेनिस स्टार sania mirza ने डब्ल्यूटीए खिताब जीतकर एक बड़ी उपलब्धि अपने नाम की। ऐसा करने वाली वह पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी थी। आज ही के दिन उन्नीस सौ निन्यानवे में पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी और पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री नवाज़ शरीफ के बीच लाहौर घोषणा पर समझौता हुआ था। आज ही के दिन 1948 में स्वतंत्र भारत के संविधान का मसौदा राष्ट्रपति को भेजा गया था। भारत का संविधान सर्वोच्च विधान है, जो संविधान सभा द्वारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पारित हुआ था तथा 26 जनवरी 1950 में प्रभावी हुआ। यह दिन भारत के संविधान दिवस के रूप में घोषित किया गया, जबकि 26 जनवरी का दिन भारत में गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। भारत के संविधान का मूल आधार भारत सरकार अधिनियम 1935 को माना जाता है। भारत का संविधान विश्व के किसी भी गणतांत्रिक देश का सबसे लंबा लिखित संविधान है। 1842 में अमेरिका में सिलाई मशीन का पेटेंट कराया गया था। भारत में भी 19वीं शताब्दी के अंत तक मशीन आ गई थी। इसमें दो प्रमुख थी, अमेरिका की सिंगर तथा इंग्लैंड की पफ। स्वतंत्रता के बाद भारत में भी मशीनें बनने लगी, जिसमें ऊषा प्रमुख तथा बहुत उन्नत है। भारत में 1935 में कोलकाता के कारखाने में ऊषा नाम की पहली सिलाई मशीन बनी। मशीन के सारे पुर्जे भारत में बनाए गए थे।